24 की जंग में कोई हिंदू मुसल्मान कर रहा है तो कोई माफियाओं की जरिये माफियाओं से हमदर्दी जताते हुए अपने वोट बैंक को साधने की कोशिश कर रहा है आपको जानकारी देदे हैं कि संबल लोकसभा सीट से सपा उमीदवार जियाओर रह्मान बर्क पर F.I.R दर्ज की गई है सपा प्रत्याशी जियाओर रह्मान बर्क ने मुखतार अंसारी अतीक एहमद के नाम पर वोट मांगे थे और अब उनकी मुश्किलें बढ़ सकती हैं देके समाजवादी पार्टी की अगर आप बात करेंगे तो समाजवादी पार्टी अतीक एहमद और अतीक एहमद और माफिया मुकतार अंसारी के नाम पर वोट मांगा गया उनके खिलाफ अब एफ आई यार दर्ज हो गई है आपको जानकारी देदें कि शफीकुर रह्मान बर्क का हाली में निधन हुआ और इसके बाद जियाओर रह्मान को सपा ने टिकेट दे दिया था पूरे परिवार को जेल में डालकर जुक्या गया है चाहे हमारे शाबुतिन सहाबो अतीक एहमद सहाबो मुकतार अंसारी सहाबो जो उनके साथ में जो सुरत नहीं हो यह पूर नहीं सकता मेरी गुजारी से आप सब लोगों से कसम है आप लोगों को कि उनकी पुर्बाले क्यों जाया मत होने देना और इस भाटे धर्टा पार्टी का कुटा साथ हो गरी लगत देना अब देखे जिस अतीक एहमद और माफिया मुकतार अंसारी की बात की जा रही है उनका इस इलाकों से बड़ा नाता रहा था अतीक एहमद की आप बात करेंगे तो फूलपूर से अतीक एहमद का नाता रहा इन इलाकों से अतीक एहमद प्रतिनिती चुनकर जाता रहा और अ अतीक एहमद की जब हत्या हुई पुलिस कस्टेडी में तो कई सवाल उठाए गए अतीक एहमद से हमदर्दी की गई जो हमदर्दी वाला सियासी चश्मा है वो जरूर लगाने की कोशिश की अब देखिए कुछ लोगों से हम बात करेंगे कि अतीक एहमद और मुक्तार अंसा जानेंगे कि वो क्या सोचते हैं यहां पर तो चर्चा अतीक एहमद और मुक्तार अंसारी की भी होती है काई लोग उनके नाम पर वोट भी मांगते हैं वोट मांगना ठीक है उनके नाम पर जी नए अपकी दाक्स कांग्रेस सरकार आईगी अब देखिए मुद्दे पता हो या ना हो लेकिन कॉंग्रेस सरकार की बात यहां पर लोग कर रहे हैं हाला कि यह जो सीट है अगर आप फुलपुर की बात करेंगे तो यह सीट सिर्फ समाजवादी पार्टी के खाते में जाती वी नज़रारी आये कुछ और लोगों से अथीक एहमद और माफिया मुक्तार पर बात करते क्या नामें भीया मानी चंविन अच्छ लोग है अथीक एहमद का तो इस इस इलाके से नाता रहा अथीक एहमद की हत्या प्रयागराज में हुई पुलिस कस्टिडी में कुछ लोग है कि उनकी मौत के बाद बार-बार कहते हैं कि गलत है सहनभूती दिखाते ह कोई इस्मुजे का यहां पर, इफना हमें लोग करें अपना सोंच है आदमीों का, कौन सा नेता अच्छा लगता सब्सक्राइब? नेता ये कहते हैं कि उन्हें मार दिया गया, सरकार ने मारा, ये गलत है? नहीं, नहीं, बिल्कुल सही हुआ है.